नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 17 सितंबर 2021 और देख लेते हैं Indian Express के editorial और Idea पेज से इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो अभी हम डिस्कस करेंगे। फर्स्ट आर्टिकल जो हम देखेंगे that is taking the call. इस आर्टिकल में देखेंगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा जो अभी रिफॉर्म्स लाए गए हैं या कुछ ऐसे प्रोविज़न किए गए हैं जिसकी वजह से इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट होगा, टेलीकॉम सेक्टर का जो स्ट्रेस है वो डाउन होगा और ऑटोमोबाइल सेक्टर में भी कहीं ना कहीं राइज देखने को मिलेगा। जानेंगे इसको पूरा डिटेल में। दूसरा आर्टिकल हम देखेंगे the wrong answer, क्योंकि अभी जो नीट एग्ज़ाम को लेकर के तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा कोशिशें की जा रही है कि अभी अब फिर से वो अपने स्टेट लेवल की कंपटीशन करवाना चाहेगी या फिर जो ट्वेल्थ में जो बच्चे स्कोर कर लेते हैं मार्क्स उन्हीं के बेसिस में मेडिकल Education में उनको एंट्री मिल जाए। तो इसको लेकर के यहाँ पर एडिटर के ओपिनियन है, जानेंगे। इसके अलावा दो हम देखेंगे इधर how not to deal with downturn. अभी जो नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन और साथ में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा जो कदम उठाए जा रहे हैं जिसकी वजह से गवर्नमेंट के पास में जो रेवेन्यू कलेक्शन होना चाहिए उसमें डाउन होता हुआ एक स्कोप दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर जो राइटर हैं वो केरला के फाइनेंस मिनिस्टर हैं जो कि लेफ्ट पार्टी से बिलोंग करते हैं। तो इनके ओपिनियन जानेंगे कि इसके क्या नुकसान हो सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा इस वाले आर्टिकल में back to School, इसमें कुछ सजेशंस हैं Education के लिए कि Education को कैसे हम आगे कंटिन्यू कर सकते हैं, क्योंकि प्रॉब्लम्स तो हो चुकी हैं। क्योंकि यहाँ पर बताया जा रहा है कि प्राइमरी स्कूल की अगर बात करें तो लगभग 500 दिन, आप देखो लगभग लगभग 70 वीक्स के बाद में स्कूल्स खुल रही है। तो ऐसे में बच्चे बिल्कुल डिसकनेक्टेड रहे हैं 500 दिनों से, तो उनको कैसे आप लर्निंग कर सकते हो उसके लिए कुछ सजेशंस हैं, जानेंगे। तो ये आर्टिकल्स इनको देखते हैं एक एक डिटेल में। First is taking the call. इस सीरीज में आ, इस वाले आर्टिकल हम आर्टिकल में हम देखेंगे कि देखो गवर्नमेंट ने अभी पिछले हफ्ते के अंदर बहुत सारे अनाउंसमेंट्स किए हैं जिसमें पॉलिसी चेंजेस देखने को मिले हैं और इसमें शुरुआत होती है किससे, रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन का जो मुद्दा था उसको बिल्कुल ख़त्म कर देना और आगे भी इसका स्कोप ना हो इसके लिए कोशिशें करना, जिसकी वजह से आपको पता है केयर्न एनर्जी और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बीच में टग ऑफ वॉर चल रहा था और उसी का रिजल्ट ये था कि न्यूयॉर्क में, पेरिस में, यहाँ पर अलग अलग कोर्ट्स में केयर्न एनर्जी ने एयर इंडिया जो कि गवर्नमेंट की सब्सिडरी थी, अभी खैर अभी भी है, उसके खिलाफ में एक मतलब याचिकाएं दायर कर दी थी कि इसकी जितने भी एसेट्स हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की वो सारे सीज करने का अप्रूवल दे दो, क्योंकि 2012 में रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन के चलते केयर्न एनर्जी के खिलाफ में बहुत सारे टैक्सेस लगाए गए थे। ठीक है, तो उनको करेक्ट करना अपने आप में बहुत बड़ा कदम था। फिर उसके बाद में टेलीकॉम सेक्टर लगातार स्ट्रेस में था और कोशिशें ये हो रही थी या फिर जो एक माहौल जो बन रहा था वो कुछ ऐसा था कि ड्यूओपोली स्टैब्लिश हो जाएगी, जिसमें एक तरफ रिलायंस जियो तो दूसरी तरफ एयरटेल भारती। इसके अलावा तीसरा कोई ऑप्शन दिख ही नहीं रहा था, क्योंकि वी जो है वोडाफोन Idea वो भी बहुत ज़्यादा क्राइसिस का सामना कर रहा था। तो टेलीकॉम सेक्टर ऑलरेडी डिस्ट्रेस में था, तो उसको भी उस डिस्ट्रेस से बाहर निकालना, तो ये अपने आप में बहुत ही सही कदम बताया है गवर्नमेंट के द्वारा जो कदम लिए गए हैं ये टेलीकॉम सेक्टर के लिए। ये सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो वर्डिक्ट दिया था 2020 में, उसको भी कहीं ना कहीं डाइल्यूट या आप कह सकते हो कि बहुत हद तक कॉरपोरेट सेक्टर को सपोर्ट देने की बात की जा रही है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का वो जजमेंट था ना जो कि एडजस्टेड ग्रोथ रेवेन्यू AGR से रिलेटेड था, तो उसको कॉरपोरेट सेक्टर एक ऑब्स्टेकल की तरह समझ रहा था। इसके अलावा आप देख सकते हो कि एयर इंडिया की जो बिडिंग प्रोसेस थी उसमें भी गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से अपनी फर्म कमिटमेंट रखी कि कैसे भी करके इस एयरलाइन का हमें प्राइवेटाइजेशन करना है, और अपनी जो भी बिडिंग के लिए कंडीशंस थी उनको थोड़ा-थोड़ा कॉरपोरेट सेक्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से एडजस्ट किया और अल्टीमेटली कल हमने देखा कि कंक्लूडिंग रिमार्क तक पहुंच चुका है। अब टाटा और स्पाइस जेट के जो हेड हैं उन्होंने अपनी तरफ से स्टेटमेंट भी दे दी है कि हम फाइनली टेक ओवर करेंगे 100% एयर इंडिया को। That means अब पूरा 100% एयर इंडिया जो है उसका प्राइवेटाइजेशन हो जाएगा। और इसके अलावा गवर्नमेंट की तरफ से बैड बैंक के अप्रूवल को भी फाइनल गारंटी दे दी गई है, और उससे इसके बेसिस पे क्या हो जाएगा कि जो कोई भी नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स की प्रॉब्लम है उसको सॉर्ट आउट करना। और इसके अलावा sector wise production linked incentive scheme, जिसमें आपको पता है ऑटोमोबाइल्स के लिए ड्रोन के प्रोडक्शन को इनको इंक्रीज़ करने के लिए, तो ओवरऑल ये जो अंडरलाइन किया हुआ सारे कदम हैं ये बहुत ही एनकरेजिंग है अगर Economy को पुश करने की बात की जाए तो। ठीक है, तो ये एनकरेज करेगा फ्रेश इन्वेस्टमेंट को कंट्री में लाना। अच्छा, टेलीकॉम सेक्टर में एक और चीज़ कि अभी तक एफ डी I 49% तक अलाउ थी, वो अब बढ़ा करके 100% कर दी गई है। तो अब इन्वेस्टमेंट भी और दूसरी बड़ी कंपनीज भी कर पाएंगी इंटरनेशनल मार्केट से। और ये कोविड नाइन्टीन का जो सिनेरियो चल रहा है इसमें ये सारे कदम अपने आप में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। देखो, रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन की बात करें तो केयर्न एनर्जी का जो पूरा मुद्दा था उसको एक सोल्यूशन मिलेगा। इसके अलावा जो टेलीकॉम सेक्टर बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट सिचुएशन से निकल रहा है, जहां पर कि डिओपोली का डर बिल्कुल लगा हुआ था कि अब तो कोई ऑप्शन ही नहीं बच रहा है, तीसरा कोई प्लेयर भी आएगा मार्केट में, पर अभी गवर्नमेंट ने ये जो फाइनेंशियली स्ट्रेस में चलने वाले टेलीकॉम सेक्टर में, और मेनली किसकी वजह से AGR जो एडजस्टेड ग्रोस रेवेन्यू, उसकी डेफिनेशन को करेक्ट कर दिया। और उसमें करेक्शन में क्या कर दिया कि जो नॉन टेलीकॉम रेवेन्यू आती है ना, मतलब कि कॉलिंग से, इंटरनेट से, इनसे जो इनकम हो रही है वो तो ठीक है, वो तो आपको एडजस्टेड ग्रोस रेवेन्यू में डालना है। पर जैसे मान लो कि अपने किसी एसेट को कोई कंपनी सेल करे, जैसे कोई प्रॉपर्टी है या कोई मशीनरी है, कोई जनरेटर है, कुछ भी, तो उस केस में वो प्रॉपर्टी वो प्रॉपर्टी एजीआर में कंसिडर नहीं होगी। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की जो रूलिंग आई थी ना सितंबर 2020 में, उसमें ये कहा था कि जो भी एडजस्टेड ग्रोस रेवेन्यू है उसमें सारे के सारे ट्रांजैक्शंस को इंक्लूड किया जाएगा। और उसमें ये भी बोला था कि ये जो टेलीकॉम कंपनी जिनके ऊपर एडजस्टेड ग्रोस रेवेन्यू ड्यू है, एडजस्टेड ग्रोस रेवेन्यू के ऊपर जो लगने वाला टैक्स है जो ड्यू है, उसको आने वाले 10 सालों में पे करना पड़ेगा। तो उसमें भी रिलैक्सेशन दे दिया है, वो ये कि आने वाले 4 साल जो हैं, 4 सालों का मॉरेटोरियम एक बार दे दिया जाएगा। इससे क्या होगा कि जो ऑलरेडी प्रेशर में आई हुई है, पहली चीज़ तो देखो जब से रिलायंस जियो लॉन्च हुआ है ना, तब से मार्केट में एक डिसरप्शन आया ज़बरदस्त, ठीक है। तो इसकी वजह से जो एग्जिस्टिंग टेलीकॉम सेक्टर की जो कंपनीज थी उनके पास में इतना स्कोप नहीं था, राइट। दूसरा फिर बाद में सुप्रीम कोर्ट ने ये एजीआर वाला जो मुद्दा था 1 सितंबर 2020 को, जिसमें ये बोला था कि कोई भी ट्रांजैक्शन अगर टेलीकॉम कंपनीज कर रही हैं तो उनको उसके ऊपर टैक्स देना पड़ेगा, अब चाहे वो प्रॉपर्टी टैक्स, अपनी प्रॉपर्टी अपनी वेल्थ को ही कंसोलिडेट क्यों ना कर रही हो, ठीक है। तो इस चीज़ में अब 4 साल का ये 10 साल का जो टाइम दिया था सुप्रीम कोर्ट ने, तो उसमें रीपेमेंट का जो 10 साल का टाइम था उसमें भी 4 साल का मॉरेटोरियम दे दिया गया है। इससे क्या होगा कि टेलीकॉम सेक्टर जहां पर बहुत ही कमी थी पैसे की, लिक्विडिटी क्रंच से वो जूझ रहे थे, उनको एक सांस लेने का मौका मिल रहा है। तो ये अपने आप में शॉर्ट टर्म में एक बार बहुत ही वेलकमिंग मूव है और इस तरीके के कदम जो है वो हमारे यहाँ पर इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करेंगे, जॉब्स क्रिएट करेंगे, Economy जो बिल्कुल ही पेंडेमिक की वजह से धराशायी हो रखी है उसको एक पुश मिलेगा। ओके, तो ये जो टेन्योर है ये राइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। वैसे तो ये है कि 30 साल तक का प्रोविज़न किया गया है, जिसमें कि जो स्पेक्ट्रम यूसेज चार्जेस हैं उनको तो देखो स्क्रैप कर दिया। पहली चीज़ तो कि एक बार स्पेक्ट्रम किसी ने लिया और उसके लिए जो लाइसेंस फ़ी लगेगी, एक बार लाइसेंस जो देना पड़ेगा वो तो है ही, पर अब फ्यूचर में जो भी ऑप्शंस होंगे उनके लिए एस यू सीज़ नहीं अप्लाई होंगे, ये आप ध्यान रखें। दूसरी चीज़ हो जाती है कि जो स्पेक्ट्रम का शेड्यूल है कि ऑक्शन किस डेट को होगा वो भी प्लान पहले से ही डिक्लेयर कर दिया। इससे क्या होगा कि टेलीकॉम जो है, टेलीकॉम कंपनीज, टेलीकॉज, ये क्या करेंगी कि अपने हिसाब से अपने खुद के एक्शंस को स्ट्रेटरा-, एक स्ट्रेटेजिकली तैयार कर पाएंगी कि हाँ कितना रुपया हमें चाहिए, क्या प्लान करना है, कौन-कौन से हम बैंड्स को हम अल-, मतलब एक तरीके से, अ, ख़रीदने जा रहे हैं या फिर जिनके लिए लाइसेंस इशू करेंगे। तो ओवरऑल बात क्या हो गई, कि टेलीकॉम सेक्टर को बड़ा इजी करने की बात की गई है, जिसमें स्पेक्ट्रम यूसेज चार्जेस ख़त्म कर देना फ्यूचर ऑक्शंस में, और दूसरा एक बार अगर ऑक्शन हो जाता है तो 30 साल तक का लाइसेंस वो रख रख पाएंगे अपने स्पेक्ट्रम को यूज़ करने का। और तीसरी चीज़ हो गई कि स्पेक्ट्रम का ऑक्शन कब होगा उसकी डेट भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पहले से डिक्लेयर करने की बात कर दी है। इससे क्या हो जाएगा कि जो टेल टेलकोज हैं ये प्लान कर पाएंगे कि हाँ हमें कितना किस हिसाब से आगे बढ़ना है। अगर कोई भी जैसे फाइव जी ऑक्शन होने वाली है फॉर एग्जांपल, ठीक है, तो वो फाइव जी ऑक्शंस के लिए पहले से तैयार हो जाएंगी कि हाँ जी हमें कितना रुपया चाहिए, कि कौन कौन से हम बैंड्स हैं या जो भी फ्रिक्वेंसी बैंड्स हैं वो हम खरीदने जा रहे हैं। इसके अलावा ऑटोमोबाइल सेक्टर हो या फिर ऑटो कंपोनेंट हो या ड्रोन के प्रोडक्शन की बात करो तो इनमें भी प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम के तहत छब्बीस हज़ार अट्ठावन करोड़ रुपए का प्रोविज़न रखा गया है। तो ये देखो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग को पुश करेगा और एक्सपोर्ट भी इससे हमारा बढ़ेगा। तो इंटेंट जो है ना वो तो देखो स्ट्रेट फॉरवर्ड है और क्लियर है और बिना कोई प्रॉब्लम के ऑब्स्टिकल्स को ख़त्म करना और कॉरपोरेट सेक्टर को पुश करना है। तो देखो जब पॉलिसी को क्लैरिटी मिलनी शुरू हो जाती है और पॉलिसीज़ में सर्टेनिटी दिखनी शुरू होती है ना, फिर प्राइवेट सेक्टर ऑटोमेटिकली वहाँ पर अट्रैक्टेड फील करता है और वो इन्वेस्ट करता है। तो ये पॉलिसी बहुत ही ज़्यादा डेस्परेट थी, बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी इसकी, जो कि बिल्कुल भी अगर थोड़ा बहुत भी इग्नोर कर दिया जाए तो फिर अभी Economy आपको पता है क्या हाल में चल रही है। तो ऐसे में प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट राइज हो, वैक्सीनेशन की स्पीड ज़्यादा हो, तो इसका फ़ायदा Economy को बहुत मिलेगा और वैसे भी Economy अब बहुत हद तक ओपन हो चुकी है। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल है द रॉन्ग आंसर। देखो तमिलनाडु गवर्नमेंट ने अभी अपनी तरफ से एफर्ट्स लगाने शुरू कर दिए हैं कि जो national eligibility cum entrance test जो कि पूरे कंट्री में कॉमन होने लग गया है, तो उससे बोला एग्जिट करेंगे हम, हम इसको बिल्कुल भी नहीं मानेंगे अब। जो कि अंडर ग्रेजुएट मेडिकल कॉलेजेस में एंट्रेंस के लिए एग्ज़ाम कंसिडर होता है नीट, उसको उससे बाहर निकलना चाह रही चाह रही है तमिलनाडु की सरकार, और वो फिर से उसी मेथड पे जाना चाह रही है जिस मेथड को पहले यूज़ किया करती थी। वो था कि क्लास ट्वेल्थ में जो बच्चों के मार्क्स आ रहे हैं बोलो उसकी बेसिस पे ही हम उनको एडमिशन देंगे। तो देखो अभी जो गवर्नमेंट है, डीएम की गवर्नमेंट चल रही है वहाँ पे, तो उन्होंने इलेक्शन के टाइम पे ये प्रॉमिस किया था। अब देखो बिल तो पारित हो गया है वहाँ की असेंबली से, पर प्रेसिडेंट जब तक अप्रूवल नहीं देंगे तब तक वो बिल एक्ट में कन्वर्ट नहीं होगा। तो ऐसे में नौ मेंबर की एक गवर्नमेंट कमेटी स्टैब्लिश की जाती है और वो ये देखना चाहती है कि जी इस लेजिस्लेशन को कितना सपोर्ट मिल सकता है, एविडेंसेस इकट्ठे करने थे। तो ये देखा गया उन नाइन मेंबर्स की जो कमेटी थी उसने क्या देखा कि जो गाँवों से आने वाले लोग बच्चे हैं या फिर इकोनॉमिकली वीकर बैकग्राउंड से आने वाले बच्चे हैं या फिर जो तमिल मीडियम से जो स्कूल में पढ़ते हैं वो बच्चे हैं या स्टेट बोर्ड्स के जो स्कूल स्टूडेंट्स हैं वो, इन चारों कैटेगरी के जो बच्चे हैं उनकी जो एडमिशन की परसेंटेज देखी जाए ना मेडिकल कॉलेजेस में, बोले जब से नीट को एक्सेप्ट किया है तमिलनाडु में, तब से ये चारों कैटेगरी के बच्चे जो हैं वो एडमिशन नहीं ले पा रहे हैं मेडिकल कॉलेजेस में। बोले ये ज़्यादा फेवर करती है नीट है ना, वो English medium, well off family और सीबीएसई के जो स्टूडेंट्स हैं बोलो उनको फेवर करती है। तो ये चीज़ यहाँ पर पैनल ने अपनी तरफ से बात बोली। इसके अलावा एक और एविडेंस इकट्ठा किया गया इस पैनल के द्वारा कि बच्चे जो है वो बहुत ज़्यादा सुसाइड कर रहे हैं यहाँ पर तमिलनाडु में, क्योंकि वो बहुत ही कोशिशें करने के बावजूद एडमिशन नहीं ले पा रहे हैं मेडिकल कॉलेजेस में। तो एक इमोटिव इशू, एक इमोशनल इशू और ऐड हो गया यहाँ पर। तो ओवरऑल यहाँ पर आप देखो कि कुछ लॉजिक्स हैं, कुछ पॉलिटिकल इश्यूज़ हैं और कुछ इमोशनल इश्यूज़ हैं। इनको लेकर के तमिलनाडु गवर्नमेंट अपनी तरफ से पूरी कोशिशें कर रही है कि नीट एग्ज़ाम को तमिलनाडु में तो एटलीस्ट वो अप्लाई ना होने दे। अब देखो ये जो पॉलिटिक्स है ना, ये तमिलनाडु के अंदर सब नेशनलिज्म का आइडिया लेकर के आती है, क्योंकि जब लैंग्वेज का इशू था तब भी तमिलनाडु ने इसी तरीके से ऑब्जेक्ट किया था 1965 में, क्योंकि आपको पता है कि 1950 में जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन एनफोर्समेंट में आ गया था, उस टाइम पर ना तो हमारा मतलब उस टाइम पे ये बात चल रही थी कि नेशनल लैंग्वेज किसको डिक्लेयर करें, तो बहुत सारे फेवर कर रहे थे, बोला हिंदी को डिक्लेयर कर दो, बट ऑब्जेक्शन आया कि भाई नॉन हिंदी स्पीकर स्टेट्स हैं, तो मना कर दिया, बोले ठीक है हिंदी अब से अभी फ़िलहाल नेशनल लैंग्वेज नहीं है, ये हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज होगी और साथ में इंग्लिश भी जो है वो कंटिन्यू रहेगी आने वाले पंद्रह सालों तक। तो ऐसे में 1965 में रिव्यू होना था कि हिंदी को क्या अब नेशनल लैंग्वेज बना देनी चाहिए। फिर पंद्रह साल बाद में रिव्यू की बातचीत होती है, इतने में तो तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा वायलेंट आउटब्रेक होने शुरू हो जाते हैं। रिजल्ट ये रहता है कि ना तो कोई अभी तक नेशनल लैंग्वेज बन पाई है और हिंदी जो है उसके साथ साथ में इंग्लिश अभी कंटिन्यू है। चलो इंग्लिश एक ऐसा मीडियम है जिसके थ्रू नॉन हिंदी स्पीकर और Hindi speaking language, Hindi speaking states जो हैं उनके बीच में प्रॉपर इंटरेक्शन हो सकता है, या सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर नॉन हिंदी स्पीकर स्टेट्स हैं या जहाँ पे हिंदी नहीं चलती है जिन स्टेट्स में, उनके बीच में जो कम्युनिकेशन होता है वो हो सकता है। पर अभी जो ये सब नेशनलिज्म का आइडिया है ना, ये यहाँ पर नीट को लेकर के भी और ये लैंग्वेज को लेकर के भी लगातार और तमिलनाडु में मेनली हाईलाइट होता है। तो सवाल ये है कि जो ये गैप बताया जा रहा है ना कि गरीब बच्चे, गाँवों से आने वाले बच्चे या फिर जिनके माता-पिता आ, मतलब बैकवर्ड क्लास से बिलोंग करते हैं, तो उनको थोड़ा अपॉर्चुनिटी मिले, इसके लिए तो देखो सही कदम उठाने ज़रूरी है। पर इसका मतलब ये नहीं है कि आप नीट से ही बिल्कुल विड्रॉ कर जाओ। नीट एक सोल्यूशन निकल के आया था क्योंकि मेडिकल कॉलेजेस में जो एडमिशन हो रहे थे ना स्टेट्स में, बहुत अलग-अलग स्टेट लेवल पे एडमिशन हो रहा था, तो उस एडमिशन के लिए जो एंट्रेंस टेस्ट था उसको स्टैंडर्डाइज करने के लिए एक ये कॉन्सेप्ट निकाला था और सुप्रीम कोर्ट ने भी इसकी वैलिडिटी को अपहेल्ड किया था, क्योंकि तमिलनाडु ने नीट को अडॉप्ट करने से पहले भी बहुत सारी आनाकानी की है। फिर उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस कही, तब जा कर के वहाँ पर इस चीज़ को एक्सेप्टेंस मिलनी शुरू हुई थी।
तो एडिटर यहाँ पे बोलना चाह रहे हैं कि जहाँ आप नीट को बिल्कुल बंद करना चाह रहे हो, इसके बजाय आपको ये जो ट्रांजिशन है ना नए सिस्टम का, जिसमें आप स्टेट लेवल पे एंट्रेंस एग्जाम कराते थे, उससे एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होता है, तो उसको सपोर्ट करने की ज़रूरत है। आप अपने जो ट्वेल्थ क्लास तक का Education सिस्टम है उसको अपग्रेड क्यों नहीं करते, जिससे कि जो कॉलेज एस्पिरेशन रखते हैं बच्चे उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सको, उनके लिए जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए चैलेंजेस हैं उन चैलेंजेस को सॉर्ट आउट करने की कोशिश करनी चाहिए तमिलनाडु गवर्नमेंट को, ना कि बैकफुट पे जा करके और नीट को ही स्क्रैप कर दे अपने स्टेट के अंदर। ठीक है, बाद में एडिटर ये बताना चाह रहे हैं कि 2006 की बात करें तब गवर्नमेंट, तमिलनाडु की गवर्नमेंट ने एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट एग्जामिनेशन शुरू हुआ था, उससे विड्रॉ किया था। तब से लेकर 2017 तक वही चल रहा था कि हाँ तमिलनाडु अपने यहाँ पर खुद के हिसाब से अपने बच्चों का एडमिशन देगा। पर वही चीज़ है कि अब मेडिकल कॉलेजेस में जब थ्रू आउट कंट्री इस चीज़ को एक्सेप्ट किया जा चुका है तो इस तरीके से आनाकानी करने की ज़रूरत नहीं है, सपोर्ट करने की ज़रूरत है उन बच्चों को जो प्रॉब्लम का सामना कर रहे हैं। और कैरिकुला को भी इसी तरीके से, कैरिकुलम को भी इसी तरीके से अपग्रेड करो जिससे कि नीट एग्ज़ाम में आ, वो कॉम्पीट कर सकें। और बाकी कोटा सिस्टम तो दिया हुआ है ही ऑलरेडी कि तमिलनाडु के जो बच्चे हैं उनके लिए तमिलनाडु की कॉलेजेस में एक अलग से सीट्स जो है वो पहले से फिक्स की हुई है कि इतना परसेंट सीट्स तो तमिलनाडु के बच्चों को ही मिलेगी। ये तमिलनाडु नहीं, ऑल ओवर इंडिया हर एक स्टेट के अंदर प्रोविज़न दिया हुआ है, है कि नहीं। एक तो होगी ऑल इंडिया सीट्स का कोटा और एक हो गया स्टेट कोटा, ये प्रोविज़न भी अच्छे से दिए हुए हैं। उसके बावजूद इस तरीके से आप ऑब्जेक्ट करते हो तो वो चीज़ें इतनी वेलकमिंग नहीं है। फिर आगे एडिटर बोलते हैं कि हाँ एक बात ठीक है कि इस पैनल ने जो कोई भी स्पॉट बताए हैं ना गैप्स के, एक्सक्लूजन के, क्लास बेस्ड, कास्ट बेस्ड या जेंडर बेस्ड, तो बोलो इनको ज़रूर हमें ध्यान में रखना चाहिए। पैनल की जो रिकमेंडेशन है ना उन पर ध्यान दे करके हमें इंडिया लेवल पर इस पर फोकस करने की ज़रूरत है। देखो तमिलनाडु में इस तरीके की प्रॉब्लम आती है ना कि क्लास, कास्ट, जेंडर इनके बेसिस पे एडमिशन में बहुत ज़्यादा वेरिएशन दिख रहा है, तो वो तो देखो इंडिया में हर एक स्टेट में है, तो उसको करेक्ट करना ज़रूरी है। सोशल वैल्यूज़ को हमें हाई करना पड़ेगा। That means वही बात है कि लॉजिक्स के बेसिस पे काम करने की ज़रूरत है। कंपटीशन तो बहुत ज़्यादा हो ही जाता है जब हम एडमिशन की बात करें और ये जो कॉलेज Education में या फिर मेडिकल Education या इंजीनियरिंग Education की बात की जाए तो यहाँ पर नंबर ऑफ़ सीट्स क्या है वो बहुत कम है और एडमिशन लेने वाले हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। तो ये जो गैप है ना, ये जो मिसमैच है जिसमें अवेलेबल सीट और कॉम्पिटिटर्स, तो इसकी वजह से हाइपर कंपटीशन होता है। इसका रिजल्ट क्या होता है कि आप नीट जैसे एलिमिनेशन टेस्ट की तरफ जाना ही पड़ता है। और ये जो आप कह सकते हो कि इस तरीके से तमिलनाडु में इसी तरीके से प्रॉब्लम आती है। तो एक ये भी तो है ही ना कि आप इंक्लूसिव मैनर के अंदर एजुकेशनल सिस्टम को प्रमोट करना चाहते हो तो उसके लिए भी थोड़ा सा गवर्नमेंट को पुश करने की ज़रूरत है। तो देखो Education अपने आप में सबका राइट है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो ये जो कोई भी बातें हैं, देखो दो ऑप्शंस हम अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं। एक तो तमिलनाडु गवर्नमेंट को काम क्या करना चाहिए कि इस कंपटीशन में जो बच्चे पार्टिसिपेट करना चाह रहे हैं उन लोगों के लिए आप पहले से ही अपना Education कैरिकुलम सिस्टम जो है उसको अपग्रेड कर दो, पहली चीज़ तो। दूसरी चीज़ आप ये करो कि जो बच्चे यहाँ पर क्लास, कास्ट, जेंडर इनकी वजह से Education प्रॉपरली नहीं ले पा रहे हैं मेडिकल कॉलेज में या इंजीनियरिंग कॉलेज में, उन बच्चों को उ-, उस गैप को हमें करेक्ट करने की ज़रूरत है। तो एक तरफ जहाँ गैप्स हो उनको करेक्ट करो, दूसरी तरफ गवर्नमेंट की तरफ से पुश दिया जाए, ये तब जा कर के अच्छे से रिजल्ट निकल पाएगा, एडमिशन अच्छे से हो पाएगा बच्चों से, और जो कॉलेजेस पे जो प्रेशर है वो थोड़ा डाउन हो पाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ बताई जा रही है Education, हायर Education से रिलेटेड। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है how not to deal with the downturn. देखो आर्टिकल को लिखा है के एन बाल गोपाल, ये राइटर जो है यहाँ पे वो केरला के फाइनेंस मिनिस्टर है। शुरुआत होती है देखो कि यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने रिसेंटली नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन के नाम से अनाउंसमेंट किया। तो बोले इसमें पाइपलाइन में जो फिलोसफी है ये क्या है कि आप प्राइवेट सेक्टर को पुश देना चाहते हो और इस प्राइवेट सेक्टर के पुश की वजह से न्यू इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट होगी और इसका फिर मल्टीप्लाइंग इफेक्ट देखने को मिलेगा कि जी मान लो एक बार एक रोड बनती है तो उसके कितने बेनिफिट होते हैं और लॉन्ग टर्म में वहाँ पर कितने ही जॉब रोज़गार वो तैयार हो जाते हैं। तो राइटर जो है इसके लिए बोल रहे हैं कि नीति आयोग ने जो डॉक्यूमेंट दिया है टू वॉल्यूम में अपनी डिटेल प्रोवाइड की है कि कैसे गवर्नमेंट अपनी इकोनॉमिक पॉलिसीज़ को पुश करना चाह रही है, वो भी तब जब Economy एक डिस्ट्रेस का सामना कर रही है और उसमें सबसे मेन फोकस रहेगा इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर राइटर बोल रहे हैं कि आपके पास में देखो रिसोर्सेज की शॉर्टेज तो पहले से है और आप ये जो आपके पास में एसेट्स हैं जिससे आप टैक्स लगा करके या कैसे भी करके आप सेस लगाओ, सरप्लस लगाओ, सर, सरचार्जेस लगाओ या टैक्सेस लगा करके आप अपनी रेवेन्यू कलेक्ट करते हो, और इन्हीं एसेट्स को अगर आप बेच दोगे तो आपके पास में पैसा पहले ही कम है और रही सही में आने वाले टाइम पे पैसे की शॉर्टेज और आ जाएगी। तो ये ही मेन थीम है इस आर्टिकल की, इसी थीम के आसपास में ये पूरा आर्टिकल डिस्कस किया जा रहा है। तो सेंटर देखो बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल क्राइसिस का सामना कर रहा है और इसी एग्जीजेंसी को फुलफिल करने के लिए अभी क्या किया जा रहा है कि बड़े कॉरपोरेट्स को हेल्प किया जा रहा है जिससे कि वो एसेट्स टेक ओवर कर लें और इस नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन के तहत जो भी डिसइन्वेस्टमेंट गवर्नमेंट करे वो फिर बाद में गवर्नमेंट अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए कर सके, जो भी गवर्नमेंट के ऊपर एक ऑब्लिगेशन है या फिर जो रिस्पॉन्सिबिलिटी गवर्नमेंट की वो फुलफिल हो सके। तो डिसइन्वेस्टमेंट आप कर रहे हो वो भी किन का, जो प्रॉफिटेबल नवरत्नाज हैं। अब प्रॉफिटेबल नवरत्नाज हैं वो तो देखो अच्छा खासा डिविडेंड देते हैं गवर्नमेंट को, एक तो इनकम वो, दूसरा आप जो मेजर सोर्सेज हैं जहां पर आप टैक्स कलेक्ट करते हो वहां पर आप टैक्स एग्जम्पशन दे रहे हो, छूट पे, पे छूट दिए जा रहे हो, तो इसकी वजह से भी अल्टीमेटली जो इनकम के शेयर्स हैं वो तो डाउन हो ही रहे हैं ना। अब सेंट्रल फंड है वो पहले से सिकुड़ा हुआ है और स्क्वीज हो जाएगा और सिकुड़ जाएगा, तो इसकी वजह से देखो अल्टीमेटली स्टेट जो फाइनेंस की स्टेट है ना वो बिगड़ती चली जाएगी। तो राइटर एक अलग ओपिनियन अपना दे रहे हैं, लेफ्ट ओपिनियन है, लेफ्टिस्ट ओपिनियन है। राइटिस्ट ओपिनियन तो क्या कहेगा, प्राइवेटाइजेशन को प्रमोट करो, और लेफ्टिस्ट ओपिनियन क्या कहेगा कि यहाँ पर गवर्नमेंट अपनी पकड़ को बिल्कुल ना छोड़े। ठीक है, थोड़ा सा आपने अगर एन सी ई आर टीज पढ़ ली है वर्ल्ड पॉलिटिक्स वाली, चाइना मतलब ये जो यू एस एस आर और यू एस ए के बीच में जो कोल्ड वॉर के टाइम पे जो सिचुएशन थी उसको आप थोड़ा सा इंटरप्रेट कर सकते हो यहाँ पे। ओके, अब देखो सेंटर जो है पंचायतों को भी ये एडवाइस दे रही है कि वो भी अपनी प्रॉपर्टीज़ को मोनेटाइज कर ले और अपनी ज़रूरतें जैसे कि कोई भी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हो तो उसको फुलफिल करे। तो ये तो तरीका वो हो गया कि आप वही बात है, कांग्रेस की तरफ से तो ये ब्लेम किया जा रहा था ना कि भाई खुद के घर का सोना बेच करके आप रोटी खाने की व्यवस्था कर रहे हो, नए रोजगारों की व्यवस्था क्यों नहीं करते हो। वही चीज़ यहाँ पे राइटर अपनी तरफ से बोल रहे हैं। तो गवर्नमेंट को रीथिंक करने की ज़रूरत है कि लोगों के इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए, कंट्री की पॉलिटिकल और इकोनॉमिक सॉवरेनिटी को ध्यान में रखते हुए, और ये जो फेडरल कैरेक्टर है जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट्स हैं वो साथ में मिलकर के काम करती है, इन सभी को प्रोटेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब फेडरल कैरेक्टर का क्या इशू है उसी पर मेन ये आर्टिकल फोकस करता है, वो ये कि सेंट्रल गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ हैं उनके चलते अभी जो स्टेट्स को जो डेवोल्यूशन मिलता है ना टैक्सेशन के बेसिस पे जो रेवेन्यू इकट्ठा होता है उसमें बोलो उसमें लगातार डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। और इसमें मेन जो है वो है जीएसटी की बात। शुरुआत होती है जीएसटी से, क्योंकि जीएसटी की जीएसटी काउंसिल की मीटिंग होगी, आपको पता है forty fifth meeting, forty fifth session उसका होगा मीटिंग का। तो उसमें ये है मुद्दा कि जीएसटी में ये प्रोविज़न था, शुरुआत में जो कॉम्पनसेशन स्कीम का प्रोविज़न था उसमें सीधा सा क्या था कि स्टेट्स अपना बहुत हद तक टैक्सेशन का जो राइट है वो सेंटर को हैंड ओवर कर रहे हैं या जीएसटी काउंसिल को हैंड ओवर कर रहे हैं। तो उस केस में बोले केरला ने अभी तक कॉम्पनसेशन के तौर पे तेरह हज़ार करोड़ रुपए तक रिसीव किए हैं। ठीक है, तो उसमें क्या था कि क्योंकि केरला को जितना नॉर्मल कंडीशंस में जीएसटी से पहले जितना रेवेन्यू कलेक्ट होता था उसके कंपैरिजन में जीएसटी इंप्लीमेंट होने के बाद में चौदह परसेंट तक का लॉस हो गया, तो उस लॉस को कॉम्पनसेट किया गया था सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। तो अब वो जो कॉम्पनसेशन स्कीम आपको पता है कि 2022 के बाद में बंद होने वाली है। कल हमने इससे रिलेटेड एक आर्टिकल भी देखा था अरविंद सुब्रमण्यन जी का, जिसमें ये बताया गया था कि कैसे अब आगे काम करने की ज़रूरत है कि वहाँ पर एक बफर स्टॉक क्रिएट किया जा सकता है। दूसरा ये बोला था कि ये जो टैक्स इंश्योरेंस है वो कर दिया जाए, ठीक है, जो भी टैक्स डेवोल्यूशन जाता है स्टेट्स के पास में उसका इंश्योरेंस दे दिया जाए कि कहीं पर भी अगर थोड़ी बहुत भी प्रॉब्लम आए, एक स्टेट की इनकम या फिर एक स्टेट की जीएसडीपी में अगर तीन परसेंट तक का डिक्लाइन देखने को मिले तो वहाँ पर से बफर स्टॉक से आप एक परसेंट निकाल करके उसको सपोर्ट दे दो, और ये सपोर्ट मिलेगा आने वाले जब लॉस कंसिडर हो जाए तो उसके तीन साल आने वाले जो तीन साल है वहाँ। ये सारी चीज़ें हमने कल देख ही ली थी। तो उन्हीं चीज़ों के लिए और दूसरे ऑप्शंस बताए जा रहे हैं। तो एक तो ये हो गया कि कॉम्पनसेशन स्कीम जो है वो बंद हो जाएगी, तो जीएसटी के अब आगे फिर बाद में स्टेट्स का मालिक कौन, स्टेट्स के पास में रेवेन्यू का ऑप्शन नहीं बचेगा। इसके अलावा केरला ऑलरेडी बहुत ज़्यादा रेवेन्यू शॉर्टफॉल का सामना कर रहा है। तो ये केवल केरला स्पेसिफिक नहीं, ये आप जनरल वे में लो कि केरला को नाइनटीन सेवनटीन एटीज़, सेवेंटीज़ या एटीज़ की बात करें ना, तो जो डिविजिबल पूल होता है ना सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में जो पैसा इकट्ठा हो जाता है और उसका जो एक हिस्सा मिलता है स्टेट्स को, तो बोलो उसमें से केरला को 3.92% मिला करता था, जो कि फिर बाद में डिक्लाइन होते होते आप देखोगे यहाँ तक देखो थर्टीन फाइनेंस कमीशन के रिकमेंडेशन बेसिस पे कितना मिला, 2.34%, और फोर्टीन फाइनेंस कमीशन ने फिर थोड़ा सा राइज किया, वो पहुँच गया कितना, 2.45 या फिर ढाई परसेंट तक मानो। और फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन ने तो और ज़्यादा रिडक्शन कर दिया केरला के शेयर में। तो पॉइंट यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि अभी जो टैक्स डेवोल्यूशन है ना उसमें भी स्टेट्स की हिस्सेदारी बहुत कम हो चुकी है, क्योंकि आप ये जो फाइनेंस कमीशन आर्टिकल 280 के तहत जो कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा हर पाँच साल में, जो कि बैलेंसिंग व्हील के तौर पे काम करता है स्टेट, स्टेट्स और सेंटर गवर्नमेंट के बीच में, जिससे कि हाँ उनके बीच में टैक्स डेवोल्यूशन ईजिली किया जा सके कि हाँ जी स्टेट्स का कितना हिस्सा है। तो उसमें भी आप देखो कि नए यार्ड स्टिक्स लिए जा रहे हैं, नए टर्म ऑफ रेफरेंसेस लिए जाते हैं, तो उस वजह से क्या हो गया कि स्टेट्स की जो रेवेन्यू है या स्टेट्स का जो हिस्सा है वो लगातार कम होता चला जा रहा है। ठीक है, 2019-20 में केरला की यहाँ पर एग्जांपल केस स्टडी के तौर पे बताया जा रहा है, केरला को लगभग 17,000 करोड़ रुपए डिविजिबल पूल था, और आप देख सकते हो कि 17,000 करोड़ रुपए केरला को मिलते हैं डिविजिबल पूल में से, और ये था फोर्टीन फाइनेंस कमीशन के रिकमेंडेशन के बेसिस पे। और फिर उसके बाद में 2020-21 की बात करें ना, तो केरला को कितना लॉस हुआ है, लगभग 6400 करोड़ रुपए। तो ओवरऑल बात क्या आ रही है, स्टेट्स की जो रेवेन्यू स्पेस है वो डिक्लाइन होती चली जा रही है, जो भी रिफॉर्म्स अभी लाए जा रहे हैं उसकी वजह से।
अभी आपको पता ही है कि फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन की रिकमेंडेशन दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस से लेकर के दो हज़ार पच्चीस तक अप्लाई होंगी। तो उसमें सबसे जो मेन चीज़ है that is कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट के बेसिस पे जो ग्रांट्स दी जाती है, है ना, तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है। मतलब वही है कि अगर टर्म्स ऑफ रेफरेंस, रेफरेंस आप चेंज करोगे तो उसका असर तो सीधा-सीधा पड़ेगा ही, कोई कुछ स्टेट्स को फ़ायदा होगा तो कुछ को नुकसान भी होगा। तो ऐसे में जो डेवलप्ड स्टेट्स हैं फॉर एग्जांपल कर्नाटका, केरला, तो इनको बोला इनका डिविजिबल पूल में जितना हिस्सा हुआ करता था वो डिक्लाइन कर, कर गया। इसके अलावा केरला का अगर एनुअल एक्सपेंस देखें तो वो बता रहे हैं एक सौ दस हज़ार करोड़ रुपए होता है, जिसमें अभी शॉर्टफॉल अगर देखें ना रेवेन्यू में तो बत्तीस हज़ार करोड़ रुपए का शॉर्टफॉल देखने को मिल रहा है। इसके अलावा जीएसटी की बात भी करें तो जीएसटी में आपको पता है तेरह हज़ार करोड़ रुपए अभी तक रिसीव किए हैं, पर अब वही है कि आगे कौन देगा, आगे कॉम्पनसेशन को कौन फुलफिल करेगा। और दूसरा जो बड़ी-बड़ी ये कंपनियां हैं उनको टैक्स में एग्जम्पशन मिलता है, तो वो छूट के चलते और ज़्यादा सिचुएशन एग्रेवेट हो जाती है, क्योंकि देखो टैक्स कलेक्शन कहाँ से आएगा जब आप टैक्स कलेक्ट करने के लिए अप्लाई करोगे। अब ये छूट दी जा रही है तो उससे टैक्सेशन शॉर्ट पड़ेगा, तो बोले कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में ऑलरेडी जो रेवेन्यू शॉर्टेज है वो और कम पड़ जाएगी। पर एक चीज़ आपको पता ही है कि ये बिल्कुल क्लियर बात होती है कि अगर आप टैक्स रेट्स को रिड्यूस करते हो तो इससे टैक्स बेस इंक्रीज हो जाता है, तो वो कॉम्पनसेट कर जाता है। अगर टैक्स रेट अगर रा-, राइज रहती है ना तो उसके लिए ये कहा जाता है कि लोग जो हैं वो टैक्स इवेजन करना शुरू कर देते हैं, टैक्स की चोरी करना शुरू कर देते हैं। तो ऐसे में आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि ये कौन सा कर्व है वो शो करता है, ठीक है, कि अगर आप टैक्स रेट्स को रिड्यूस करोगे तो टैक्स बेस बढ़ेगा, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोग टैक्स देने से नहीं डरेंगे, टैक्स पे करेंगे और उससे रेवेन्यू लॉस नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर राइटर जो है वो लेफ्ट, लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी से हैं, इसलिए थोड़ा सा जो वे है वो आपको बिल्कुल डिफरेंट मिलेगा। तो ऐसे में कॉरपोरेट हाउसेस के ऊपर जो टैक्सेशन है उसको रिड्यूस करने की वजह से सरकार के हाथ में टैक्स भी कम आएगा और रही सही में जो कोई भी एसेट्स हैं गवर्नमेंट के, वो एसेट्स भी कहीं ना कहीं गवर्नमेंट बेच रही है अपने रेवेन्यू रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए, तो बोला उससे और ज़्यादा क्रंच रहेगा कैश का, ठीक है। एक स-, जब जीएसटी बिल आया था उस टाइम पर दो हज़ार सोलह की बातें चल रही हैं ये, ठीक है, तब बोले राज्यसभा में सेलेक्ट कमेटी का मेंबर मैं था, ठीक है। तो लेफ्ट पार्टीज़ ने अपनी तरफ से एक डिसेंट नोट दिया था। डिसेंट नोट का मतलब कि हमारी तरफ से बिल्कुल मना ही है कि इस तरीके से अगर आप एक सेंट्रलाइज्ड मैनर में जीएसटी को इम्प्लीमेंट करोगे, वन नेशन वन टैक्स, तो बोले ये जो फिक्स, फिस्कल फेडरलिज्म है ना, जहाँ पर एक तरफ तो सेंटर है दूसरी तरफ स्टेट्स हैं, इनके बीच में एक बैलेंस बने, उसमें आप सेंटर की तरफ झुकाव कर दोगे तो फिस्कल फेडरलिज्म कम हो जाएगा। तो ये चीज़ तो बी आर अंबेडकर जी ने भी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में कही थी कि स्टेट्स के पास में केवल सेल्स टैक्स ही एक ऐसा टैक्स है जिसके बेसिस पे वो अपने रेवेन्यू कलेक्ट कर सकते हैं, और सरकार की लेजिटिमेसी तभी होती है जब उनके पास में खर्च करने के लिए पैसा हो, लोगों की वेलफेयर के लिए पैसा हो। अब सवाल यह है कि जीएसटी जब आया है तब से सेल्स टैक्स आपको पता है टेक ओवर कर लिया गया है जीएसटी के द्वारा, तो ऐसे में स्टेट्स के पास में ऑटोनॉमी नहीं रह चुकी है जितना कि रहनी मतलब रहती थी पहले। तो राइटर एक ही चीज़ बोल रहे हैं कि कोऑपरेटिव फेडरलिज्म इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है जितना बोला जा रहा है। पर कल हमने देखा था ना कि जीएसटी काउंसिल के अंदर अच्छी खासी रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है, तो वहाँ पर राइटर्स ने अच्छा सजेशन दिया था कल वाला। वो क्या सजेशन था आपको भी याद होगा कि जो जीएसटी काउंसिल है उसकी गवर्नेंस में चेंज आ जाए। गवर्नेंस में चेंज के लिए क्या करें कि जो चेयरमैन है, चेयरपर्सन है, वो तो देखो सेंट्रल फाइनेंस मिनिस्टर होंगे, कोई डाउट नहीं है, पर वाइस चेयर के तौर पे रोटेशनल बेसिस पे जो अपोजिशन पार्टीज़ के जो अलग अलग स्टेट्स में जो पार्ट गवर्नमेंट चल रही है उनके फाइनेंस मिनिस्टर को वाइस चेयर बनाओ, और जो भी टेक्निकलिटीज़ है जीएसटी काउंसिल की उनको ये दोनों मिलकर के फाइनलाइज करें। इससे क्या होगा कि एक रिप्रेजेंटेटिव मैनर में कोऑपरेटिव फेडरलिज्म काम करेगा। तो वो चीज़ है। तो राइटर यहाँ पे कोऑपरेटिव फेडरलिज्म के ऊपर भी सवाल उठा रहे हैं कि एक तरफ हम डिवीज़न करते हैं स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट में, और वहीं पर आप एक टैक्स इंपोज करते हो तो उसकी वजह से स्टेट्स के पास में इकोनॉमिक डिप्रेशन के अलावा कुछ नहीं बच जाता है। तो ज़रूरत यहाँ पर है कि स्टेट्स को और ज़्यादा रेवेन्यू के सोर्सेज क्रिएट करने के लिए स्कोप तैयार किया जाए। और केरला ही नहीं, थ्रू आउट कंट्री अलग अलग स्टेट्स इसी तरीके की प्रॉब्लम का सामना कर रहे हैं। और बोले सेंट्रल गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जो पब्लिक एसेट है वो प्राइवेट इंडिविजुअल या कॉरपोरेट्स को टेक ओवर ना करने दे, बेचे नहीं, क्योंकि ये क्या कर रहे हैं, थोड़ी सी लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी का सेंस यहाँ पे आ रहा है। ठीक है, तो आपको दोनों बैलेंस, दोनों चीज़ें समझने की ज़रूरत है, राइट एंड लेफ्ट, और फिर उसके बाद में एक बैलेंस्ड ओपिनियन आपका तैयार होना चाहिए। ठीक है, तो यही चीज़ें बताई जा रही है कि जीएसटी काउंसिल को या फिर जो पार्लियामेंट है वो, या फिर नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, बोलो इनको इन मुद्दों पर बातचीत करने की ज़रूरत है, नहीं तो Economy हम ऑलरेडी बहुत परेशानियों का सामना कर रहे हैं और वर्ल्ड में दो डिप्रेशन हम ऑलरेडी देख चुके हैं। एक तो देखो ग्रेट डिप्रेशन आया, ठीक है, तो उस टाइम पे जो जे एम कीन्स का मेथड था उसमें क्या बताया था कि सरकार को इंटरवेंशन देने की ज़रूरत है, सरकार को खर्चा करने की ज़रूरत है, तब जा कर के नाइनटीन ट्वेंटीज़ वाला जो ग्रेट डिप्रेशन था 1928-29 वर्ल्ड हिस्ट्री में आप पढ़ते हो, राइट, तो उससे बाहर निकल पाई थी इकोनॉमीज़। दूसरा 2008 की बात करें तब भी सरकारों ने ही पैसा खर्च किया था, जबकि आज भी जो है पेंडेमिक की वजह से इकोनॉमिक क्राइसिस बन रहा है, वहाँ पर हम प्राइवेटाइजेशन की तरफ जा रहे हैं, तो बोला थोड़ा सा डाउट आता है, क्योंकि प्रीवियस एक्सपीरियंसेस ये कहते हैं कि हमें गवर्नमेंट पर, गवर्नमेंट को ज़्यादा जिम्मेदारी लेनी चाहिए, ना कि प्राइवेट सेक्टर के ऊपर अंधविश्वास करने की ज़रूरत है।
ठीक है, तो ये बात यहाँ पे बताई जा रही है। बोला नहीं इस तरीके से तो हम कॉलोनियल एरा की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, जो कि बहुत ज़्यादा मुश्किलों का कारण बन सकता है आने वाले टाइम पे। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है back to School. आर्टिकल को लिखा है निमरत खंडपुर और ऋषिकेश बीएस ने। देखो इस आर्टिकल में ये बताया जा रहा है कि स्कूल्स में अगर देखा जाए ना तो दो तरीके के लॉसेज अभी देखने को मिला है पेंडेमिक की वजह से। एक तो लॉस ये कि पिछले डेढ़ साल से स्कूल्स ओपन ही नहीं हो रही हैं, तो कुछ भी नहीं सीखा गया नया। और दूसरा लॉस ये कि जो आता था ना वो भी भूल गए बच्चे। तो ये दो लॉसेस बड़े सारे हैं। तो अभी देखा जाए तो क्वांटिफाइड मैनर में अगर देखा जाए तो अभी एक रिपोर्ट रिलीज हुई है जिसका नाम है व्हाट्स नेक्स्ट। यहाँ पे आप देख सकते हो व्हाट्स नेक्स्ट, ये Education रिकवरी से related, lesson on Education recovery, और ये रिपोर्ट रिलीज की है यूनिसेफ, यूनेस्को, वर्ल्ड बैंक और ओईसीडी ने मिलके। ठीक है, तो इसमें ये बताया गया कि अलग-अलग कंट्रीज़ में आप देखो कि कितना लॉस हुआ है जो बच्चे स्कूल से बाहर रहे हैं, चाहे वो प्राइमरी स्कूल हो, चाहे सेकेंडरी हो, चाहे हायर सेकेंडरी हो, हर एक लेवल के ऊपर बच्चों की जो पकड़ है Education पे वो बहुत वीक हो पाई है। लिटरेसी लेवल है वो उनकी स्टैंडर्ड के हिसाब से उतना नहीं है, क्योंकि वही चीज़ है, रीडिंग स्किल्स नहीं है, सिंपल मैथमेटिकल कैलकुलेशंस नहीं कर पा रहे हैं। और इसके पीछे वजह क्या है, लगभग 500 दिनों तक स्कूल्स का बंद रहना, इसका मतलब 70 वीक्स तक लगातार स्कूल का बंद रहना, और बच्चे फिर घर पे हैं तो उनको कितनी परेशानियां होती हैं वो आप भी समझ सकते हो। Education के साथ साथ में उनकी कितनी लर्निंग्स चलती हैं, सोशल इंटरेक्शन कितना आता है, वो चीज़ें गायब हैं। तो सवाल ये है कि बच्चे फिर से क्लासरूम में आ रहे हैं ना, तो हमें ऑब्जर्वेशन, डायलॉग और एक्सप्लोरेशन के बेसिस पे और एक स्ट्रक्चर्ड मैनर में उनको लर्निंग की प्रोसेस पे करने की ज़रूरत है। मतलब जो लॉस हो गया ना, उस लॉस को रिकवर करने की ज़रूरत है सबसे पहले तो। ठीक है, इसमें जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा नहीं कि बच्चों के ऊपर दबाव बनाना शुरू कर दिया, नहीं। जो भी डेफिसिट है, लर्निंग डेफिसिट जो लूज हो चुका है, उसके लिए आप ब्रिज कोर्सेज, ये हमने पहले भी डिस्कस किया था कि ब्रिज कोर्स करा दो या एडिशनल कोई क्लास लगवा दो, या जो क्लासेस आप कंडक्ट कराओ उन्हीं के अंदर आप प्रीवियस क्लासेस जो डेढ़ साल का जो लॉस हुआ है ना, उसको पहले आप कवर करवा दो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये आ जाता है कि क्या चीज़ सिखाई जाए। तो एनसीईआरटी की, जो कि एक नोडल एकेडमिक इंस्टीट्यूशन हमें पता है, उसकी आप बुक्स भी पढ़ते हो, तो उसके लिए ये है कि बच्चों को ये देखना है कि वो कहाँ कहाँ पर प्रॉब्लम है। जैसे कि आप किसी भी पोइम को रीड करने की एबिलिटीज़ देखो किसी बच्चे की, तो ये मत देखो कि वो रट पा रहा है कि नहीं, ये देखो कि वो पढ़ पा रहा है या नहीं। अगर वो पढ़ पा रहा है तो फिर उसको समझा दो। ठीक है, तो समझना, लर्निंग है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ना कि रोट लर्निंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और लर्निंग आउटकम है वो हमें प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा। जैसे कि मान लो मैथ्स में कोई स्टूडेंट अच्छा परफॉर्म कर रहा है, या मैथ्स को आपने आपने पिछली क्लासेस जो मिस हुई वो भी पढ़ा दी और अभी जो चल रहा है वो आप पैरेलली पढ़ा रहे हो। तो मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिससे क्रिएटिविटी बनती है दिमाग के अंदर, उसके जो क्वेश्चन सॉल्व किए जाते हैं, तो उससे क्या होता है दूसरे सब्जेक्ट्स को लर्न करने में बच्चे को हेल्प मिलती है, क्योंकि जब वही बात है न्यूरॉन्स जब खुलेंगे ना ब्रेन के, तब अपने आप ही आउटकम मिलना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा डिफरेंट लर्निंग लेवल के ऊपर जाना पड़ेगा बच्चों को सीखने के हिसाब से भी, तो सोल्यूशन है ना वो भी सिंपल हो सकते हैं। इसके लिए क्या हो कि जैसे बच्चे हैं तो उनकी आप ग्रुपिंग कर दो कि हाँ भाई किस लेवल पे किस तरीके के बच्चों को हम रखना है। पर यहाँ पर सवाल ये आ जाता है कि अगर आप वीक स्टूडेंट्स हैं उनका ग्रुप एक बना दो और जो अच्छे स्टूडेंट्स हैं उनके ग्रुप एक अलग बना दो, तो ऐसे में वीक स्टूडेंट्स के पास में एनकरेजमेंट नहीं होगा कि वो अच्छा परफॉर्म करें, क्योंकि वो पहले से ही इस चीज़ को समझ चुके होंगे कि जी हाँ उनकी सेल्फ एस्टीम है वो डाउन हो जाएगी कि हमें कुछ अच्छा भी परफॉर्म करना है, और उनकी जो लेबलिंग है हाँ कि हम वीक हैं, तो वो लेबलिंग उनके परफॉर्मेंस के ऊपर परमानेंट एक छाप छोड़ देगी, जो कि फिर लॉन्ग टर्म में मुश्किलों का पैदा सामना करना पड़ेगा उनको। तो देखो यहाँ पर रोल आ जाता है फिर टीचर का। तो टीचर की जो ट्रेनिंग है वो कुछ ऐसी हो कि बच्चों के हिसाब से, बच्चों से पूछ करके और उनके रिक्वायरमेंट के हिसाब से उनकी लर्निंग को एक डायरेक्शन दे दी जाए। तो इसके लिए प्रायोरिटीज़ का एक सर्कुलर क्रिएट किया जाए कि फोकस वाकई में कहाँ पर होना चाहिए, ठीक है, कौन से सब्जेक्ट्स पे होना चाहिए, क्या टाइमिंग होना चाहिए, चाहे प्राइमरी लेवल हो या फिर सेकेंडरी या हायर सेकेंडरी लेवल हो, ठीक है। इसमें जो फाउंडेशनल एबिलिटीज़ है जैसे कि बोलना और पढ़ना, मतलब किसी चीज़ को रीड करना, राइट करना और अंडरस्टैंड करना, मैथमेटिकल कैलकुलेशंस को सॉल्व करना, ये सारी चीज़ें मिनिमम कम से कम हो, चाहे वो मिडिल स्कूल हो या इंटीग्रेटेड, एक इंटीग्रेटेड अप्रोच में पढ़ाई कराने की ज़रूरत है। इसके अलावा आप देख सकते हो फंडामेंटल्स पे तो ध्यान दो आप किसमें, प्राइमरी और मिडिल स्कूल पे, जबकि कोर सब्जेक्ट्स हैं उन पर आप ध्यान दो सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी Education लेवल के ऊपर। इसके अलावा एडिशनल मटेरियल भी हम प्रोवाइड कर सकते हैं जिससे बच्चे जो हैं प्रैक्टिकली लर्न कर सके, जैसे कि मॉडल बनवा करके उनको कुछ सिखा दिया जाए। फिर रोल आ जाता है देखो टीचर्स का। टीचर्स को ऑटोनॉमी देने की ज़रूरत है जिससे कि वो बच्चों को क्या सिखाना चाहते हैं और कब सिखाना चाहते हैं उसके लिए ऑटोनॉमी, ऑटोनॉमस मैनर में वो काम कर सके, ठीक है। इसके लिए करिकुलम को चेंज करो, अप्रोच जो है टीचिंग और लर्निंग की उसको देखो एक रीओरिएंटेशन की रिक्वायरमेंट है, मतलब एक रिव्यू की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, जिससे टीचर जो है जो भी रिक्वायर मटेरियल है बच्चों को सिखाने के लिए वो अपनी तरफ से डिप्लॉय कर सके और एक अट्रैक्टिव मैनर में, मीनिंगफुल मैनर में बच्चों की ज़िंदगी के साथ कनेक्ट करता हुआ जब टीचर उनको सिखाता है तो उनको बहुत बेनिफिट मिलता है बच्चों को। तो टीचर जो है वो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, उनकी एबिलिटीज़ को और स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है। इसके आगे बोला जा रहा है कि जो लर्निंग लॉसेज हैं उनको आप पीरियोडिक असेसमेंट बेसिस पे रिकवर करो, ना कि लास्ट में एक एग्ज़ाम लो। मतलब ये हो गया कि हर एक महीने, जैसे हो भी चुका है देखो ये कि मंथली बेसिस पे एग्ज़ाम होने लग गए हैं आजकल, ठीक है। तो उससे क्या होगा कि मंथ बेसिस पे जो असेसमेंट होगा उसके बेसिस पे फिर बाद में फाइनल रिजल्ट तैयार कर दिया जाएगा। इसमें स्टूडेंट्स के ऊपर प्रेशर नहीं होना चाहिए, डराना नहीं है उनको, डराना धमकाना नहीं है, बस उनको सिखाते जाओ, रेगुलर बेसिस पे असेसमेंट करते जाओ और फाइनली फिर स्टूडेंट्स को आप उनका रिजल्ट तैयार करो, राइट। इससे क्या होगा, बच्चे डीमोटिवेटेड फील नहीं करेंगे। नहीं तो क्या है, आप डराओगे धमकाओगे तो बच्चे क्या करेंगे, अरे यार हर महीने टेस्ट देना पड़ता है, डराते धमकाते हो रहे हैं, तो इसकी वजह से फिर वो अच्छा परफॉर्म भी नहीं करेंगे, स्टडीज़ में ध्यान भी नहीं देंगे। तो ऐसे में इंपॉर्टेंट ये चीज़ है कि स्कूल के क्लोजर की वजह से जितना नुकसान हुआ है ना लर्निंग का, उसे हमें एक्नॉलेज करने की ज़रूरत है। और बच्चों को देखो जो भी लॉसेज हुए हैं उनको उन्हीं के एक्सपीरियंस बेसिस पे उनको स्कोप या सपोर्ट देने की ज़रूरत है, ठीक है। तो ऐसे में देखो स्कूल्स फिर से ओपन हो रहे हैं, ये अच्छी बात है, वैक्सीनेशन भी स्पीड से हो रहा है, पर ये है अब टाइम और पेशेंस, समय और धैर्य, ये दो ऐसी चीज़ें हैं जो कि सारी चीज़ों को हील कर सकती हैं। बाकी एफर्ट्स तो हम कर ही रहे हैं। ये चीज़ें यहाँ पे राइटर्स के द्वारा बताई गई है। अजीम प्रेम जी यूनिवर्सिटी में फैकल्टी हैं दोनों। तो जितने भी आर्टिकल्स थे उनको डिटेल में देख लिया है, ठीक है। Thank you very much.